हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम एक्सरसाइज 9.1 से क्वेश्चन नंबर 9 सोल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर 9 है which is greater in each of the following. First part देखिए दिया गया है two upon three, five upon two. हमें बताना है कि इन दोनों में से कौन ग्रेटर है, यानी कौन बड़ा है। ठीक है, इसके लिए हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले इनके डिनोमिनेटर्स इक्वल कर लेंगे। ठीक है, देखिए यहाँ डिनोमिनेटर में थ्री है और यहाँ डिनोमिनेटर में टू है, तो डिनोमिनेटर इक्वल करने के लिए क्या करेंगे, हम थ्री और टू का एलसीएम निकालेंगे। अब देखिए थ्री और टू का हमें एलसीएम निकालना है, तो देखिए थ्री और टू ये दोनों वन के अलावा किसी सेम नंबर से डिवाइड नहीं हो रहे हैं। ठीक है, तो इनका एलसीएम कैसे निकालेंगे, थ्री और टू को मल्टीप्लाई कर देंगे, थ्री इंटू टू मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा, थ्री टू ज़ा सिक्स, तो यानी थ्री और टू का एलसीएम क्या आ गया है, सिक्स। तो देखिए थ्री और टू का एलसीएम आया है सिक्स, तो मैं यहाँ पे सिक्स लिख लूँगी। ठीक है, अब सिक्स को न्यूमरेटर में जो थ्री है इससे डिवाइड करेंगे, सिक्स को थ्री से डिवाइड करेंगे क्या आएगा, थ्री टू ज़ा सिक्स, टू आया। ठीक है, अब टू को न्यूमरेटर में जो टू है उससे मल्टीप्लाई करेंगे, टू को टू से मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा, टू टू ज़ा फोर, फिर ये कोमा। ठीक है, अब सिक्स को टू से डिवाइड करेंगे तो सिक्स को टू से डिवाइड करेंगे क्या आएगा, टू थ्री ज़ा सिक्स, डिवाइड करने पे क्या आया, थ्री आया। अब थ्री से न्यूमरेटर में जो फाइव है इसे मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा, फाइव को थ्री से मल्टीप्लाई करा, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। ठीक है, अब इन्हें अलग अलग करके लिख लेंगे। देखिए four upon six comma fifteen upon six. ठीक है, तो देखिए यहाँ पे डिनोमिनेटर्स इक्वल हो चुके हैं, यहाँ भी सिक्स है यहाँ भी सिक्स है। जब डिनोमिनेटर्स इक्वल हो जाए तो हम न्यूमरेटर्स को कंपेयर करते हैं। ठीक है, तो अब हम न्यूमरेटर में देखेंगे कौन बड़ा है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए ये फोर है और ये फिफ्टीन है, तो कौन बड़ा है, फिफ्टीन बड़ा है, यानी fifteen upon six is greater than four upon six. तो देखिए fifteen upon six is greater than four upon six, पर देखिए हमें तो इन दोनों में बताना है कौन बड़ा है। ठीक है, अब देखिए फिफ्टीन अपॉन सिक्स वाला नंबर कौन सा है, फिफ्टीन अपॉन सिक्स वाला कौन सा है, फाइव अपॉन टू। ठीक है, और फोर अपॉन सिक्स वाला कौन सा है, फोर अपॉन सिक्स वाला है टू अपॉन थ्री। ठीक है, अब फिफ्टीन अपॉन सिक्स बड़ा है तो यानी कौन बड़ा है, फाइव अपॉन टू, इन दोनों में फाइव अपॉन टू बड़ा है, तो therefore five upon two is greater. अब सेकंड पार्ट देखिए दिया गया है माइनस फाइव अपॉन सिक्स और माइनस फोर अपॉन थ्री। अब हमें बताना है कि इन दोनों में कौन बड़ा है। ठीक है, तो देखिए उसके लिए हम इनके डिनोमिनेटर्स इक्वल कर लेंगे। यहाँ डिनोमिनेटर में सिक्स है और यहाँ डिनोमिनेटर में थ्री है, तो डिनोमिनेटर्स इक्वल करने के लिए सिक्स और थ्री का एलसीएम निकालेंगे। अब देखिए LCM of six and three, six और थ्री का एलसीएम निकाल रहे हैं, तो देखिए हम वो छोटे से छोटा नंबर देखेंगे जिससे सिक्स और थ्री दोनों ही डिवाइड हो जाएं, तो वो नंबर है थ्री।
थ्री से सिक्स भी डिवाइड होगा, थ्री भी डिवाइड होगा। देखिए थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री वन ज़ा थ्री, ठीक है। अब देखिए वन के अलावा ऐसा कोई नंबर नहीं है जिससे टू और वन दोनों ही डिवाइड हो जाए, तो हम यहीं पे स्टॉप कर देंगे। तो देखिए एलसीएम क्या आया, three into two, three into two is equal to six. तो सिक्स और थ्री का एलसीएम क्या आ गया है, सिक्स आ गया है। इन दोनों का एलसीएम आ रहा है सिक्स, तो यहाँ अपॉन में मैं सिक्स लिख लूँगी, ठीक है। अब सिक्स को इस सिक्स से डिवाइड करेंगे तो कितने पे डिवाइड हो रहा है, सिक्स वन ज़ा सिक्स, वन पे डिवाइड हो रहा है, ठीक है। अब वन से हम न्यूमिरेटर में जो माइनस फाइव है उसे मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस फाइव को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस फाइव ही आएगा। किसी भी नंबर को वन से मल्टीप्लाई करते हैं वही नंबर आता है, ठीक है। फिर कोमा, अब सिक्स को थ्री से डिवाइड करेंगे तो देखिए कितने पे डिवाइड हो रहा है, थ्री टू ज़ा सिक्स, टू पे डिवाइड हुआ। अब टू से न्यूमिरेटर में जो माइनस फोर है उसे मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस फोर को टू से मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा, माइनस एट आएगा। देखिए फोर टू ज़ा एट और फिर माइनस का साइन क्या आया, माइनस एट। अब इन्हें अलग अलग लिख लेंगे तो देखिए क्या आएगा, minus five upon six comma minus eight upon six. तो देखिए डिनोमिनेटर्स इक्वल हो चुके हैं, यहाँ भी सिक्स है और यहाँ भी सिक्स है, ठीक है। जब डिनोमिनेटर्स इक्वल हो तो हम न्यूमिरेटर्स को कंपेयर कर लेंगे, हम देख लेंगे कि न्यूमिरेटर में कौन बड़ा है। तो देखिए यहाँ न्यूमिरेटर में माइनस फाइव और यहाँ माइनस एट है, तो इन दोनों में कौन बड़ा है। देखिए माइनस में जो नंबर सबसे छोटा होता है वो सबसे बड़ा होता है, तो यानी माइनस फाइव जो है बड़ा है माइनस एट से, यानी minus five upon six is greater than minus eight upon six. पर देखिए हमें तो इन दोनों में बताना है कौन बड़ा है, ठीक है। अब देखिए यहाँ माइनस फाइव अपॉन सिक्स बड़ा है, ठीक है। तो देखिए माइनस फाइव अपॉन सिक्स वाला नंबर कौन सा है, माइनस फाइव अपॉन सिक्स वाला नंबर माइनस फाइव अपॉन सिक्स ही है, तो यानी इन दोनों में कौन बड़ा है, माइनस फाइव अपॉन सिक्स बड़ा है। तो therefore minus five upon six is greater. Third part देखिए दिया गया है minus three upon four and two upon minus three, ठीक है। तो अब हमें बताना है कि इन दोनों में कौन बड़ा है। तो देखिए सबसे पहले तो माइनस हम नीचे नहीं लिखते, तो मैंने माइनस यहाँ ऊपर लिख लिया, तो क्या आ गया माइनस टू अपॉन थ्री, ठीक है। अब देखिए सबसे पहले तो हम इनके डिनोमिनेटर्स इक्वल कर लेंगे, यहाँ डिनोमिनेटर में फोर है और यहाँ थ्री है, ठीक है। तो डिनोमिनेटर्स इक्वल करने के लिए क्या करेंगे, फोर और थ्री का एलसीएम निकालेंगे। तो देखिए LCM of four and three, अब फोर और थ्री का एलसीएम निकालना है, तो देखिए वन के अलावा कोई ऐसा नंबर नहीं है जिससे फोर और थ्री दोनों ही डिवाइड हो जाए, ठीक है। तो इनका एलसीएम कैसे निकालेंगे, फोर और थ्री को मल्टीप्लाई कर देंगे, four into three, four three ज़ा ट्वेल्व, क्या आया इनका एलसीएम ट्वेल्व आ गया है। फोर और थ्री का एलसीएम आया ट्वेल्व तो मैं यहाँ लिख लूँगी ट्वेल्व। अब ट्वेल्व को फोर से डिवाइड करेंगे तो कितने पे डिवाइड हो रहा है? देखिए फोर थ्री सा ट्वेल्व, थ्री पे डिवाइड हो रहा है। अब थ्री से न्यूमिरेटर में जो माइनस थ्री है उसको मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा? माइनस नाइन आएगा। थ्री थ्री ज़ा नाइन और फिर साथ में माइनस का साइन कोमा। अब ट्वेल्व को थ्री से डिवाइड करेंगे तो कितने पे डिवाइड हो रहा है? देखिए थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, फोर पे डिवाइड हुआ। अब फोर से न्यूमिरेटर में जो माइनस टू है उसे मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस टू को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा? माइनस एट आएगा। टू फोर ज़ा एट और फिर साथ में माइनस का साइन। अब इन्हें अलग अलग करके लिख लेंगे तो कैसे लिखेंगे? माइनस नाइन अपॉन ट्वेल्व और माइनस एट अपॉन ट्वेल्व। ठीक है, तो देखिए न्यू सॉरी डिनोमिनेटर्स जो है वो इक्वल हो चुके हैं, यहाँ भी ट्वेल्व है यहाँ भी ट्वेल्व। जब डिनोमिनेटर्स इक्वल हो तो हम न्यूमिरेटर्स को कंपेयर कर लेते हैं। हम न्यूमिरेटर में देखेंगे कौन बड़ा है। ठीक है, अब देखिए यहाँ माइनस नाइन है और यहाँ माइनस एट है, तो दोनों में कौन बड़ा है? देखिए माइनस में जो नंबर सबसे छोटा होता है वो बड़ा होता है, यानी माइनस एट बड़ा है माइनस नाइन से, यानी minus eight upon twelve is greater than minus nine upon twelve. पर देखिए हमें तो इन दोनों में बताना है कौन बड़ा है। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए minus eight upon twelve is greater than minus nine upon twelve, minus eight upon twelve बड़ा है, तो यहाँ पे देखिए माइनस एट अपॉन ट्वेल्व वाला नंबर कौन सा है? माइनस एट अपॉन ट्वेल्व वाला नंबर है माइनस टू अपॉन थ्री, या कह लीजिए टू अपॉन माइनस थ्री है। तो यानी इन दोनों में कौन बड़ा है? टू अपॉन माइनस थ्री बड़ा है, तो therefore two upon minus three is greater. Fourth part देखिए दिया गया है minus one upon four and one upon four, हमें बताना है इन दोनों में कौन बड़ा है। अब देखिए ये माइनस वन अपॉन फोर है, माइनस में है तो यानी ये एक नेगेटिव नंबर है, और ये प्लस का वन अपॉन फोर है तो यानी ये एक पॉजिटिव नंबर है। ठीक है, अब देखिए हमें पता है कि पॉजिटिव नंबर नेगेटिव नंबर से बड़े होते हैं। ठीक है, तो यानी वन अपॉन फोर बड़ा है माइनस वन अपॉन फोर से। तो देखिए since every positive number is greater than every negative number, क्योंकि हर एक पॉजिटिव नंबर हर एक नेगेटिव नंबर से बड़ा होता है, देयरफॉर इसीलिए one upon four is greater than minus one upon four, इसीलिए वन अपॉन फोर बड़ा है माइनस वन अपॉन फोर से, क्योंकि वन अपॉन फोर एक पॉजिटिव नंबर है। फिफ्थ पार्ट देखिए दिया गया है minus three and two upon seven और minus three and four upon five, हमें बताना है इन दोनों में कौन बड़ा है। देखिए यहाँ पर ये हमें मिक्स्ड फ्रैक्शन के फॉर्म में दिए हुए हैं, पहले हम इन्हें इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में लिखेंगे। ठीक है, सबसे पहले इसे लिखेंगे। देखिए कैसे लिखेंगे, सेवन से थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे, क्या आएगा? सेवन थ्री सा ट्वेंटी वन आया, फिर ट्वेंटी वन में ये टू प्लस कर देंगे, ट्वेंटी वन में टू प्लस करेंगे कितना आएगा? ट्वेंटी थ्री।
ठीक है, और साथ में माइनस का साइन आ जाएगा और अपॉन में क्या आ जाएगा? सेवन। तो क्या आया? Minus twenty three upon seven. ठीक है, फिर देखिए कोमा, अब इसे लिखेंगे इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में तो क्या करेंगे? फाइव से थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे, क्या आएगा? थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन आया और फिफ्टीन में फोर प्लस कर देंगे, कितना आएगा? नाइनटीन आएगा और साथ में क्या है? माइनस का साइन, तो क्या आ गया? माइनस नाइनटीन और अपॉन में फाइव। ठीक है, अब देखिए, अब सबसे पहले हम क्या करेंगे? डिनोमिनेटर्स को इक्वल कर लेंगे। यहाँ डिनोमिनेटर में सेवन है और यहाँ डिनोमिनेटर में फाइव है। ठीक है, तो डिनोमिनेटर्स को इक्वल करने के लिए क्या करेंगे? इन दोनों का एलसीएम निकाल लेंगे। तो देखिए LCM of seven and five, seven और फाइव का एलसीएम निकाल रहे हैं तो कैसे निकालेंगे? देखिए सेवन और फाइव ये दोनों वन के अलावा किसी एक ही नंबर से डिवाइड नहीं होते हैं, तो इनका एलसीएम कैसे निकालेंगे? इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे। सेवन और फाइव को मल्टीप्लाई करा, कितना आया? सेवन फाइव सा थर्टी फाइव। ठीक है, तो सेवन और सॉरी तो सेवन और फाइव का एलसीएम क्या आ गया? थर्टी फाइव। तो मैं यहाँ लिख लूँगी थर्टी फाइव। अब थर्टी फाइव को सेवन से डिवाइड करेंगे तो देखिए कितने पे डिवाइड हो रहा है? सेवन फाइव सा थर्टी फाइव, फाइव पे डिवाइड हुआ। अब फाइव से न्यूमिरेटर में जो ये माइनस ट्वेंटी थ्री है इसे मल्टीप्लाई करेंगे। माइनस ट्वेंटी थ्री को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा? माइनस वन हंड्रेड फिफ्टीन आएगा। देखिए पहले ट्वेंटी थ्री को फाइव से मल्टीप्लाई कर लीजिए, क्या आ गया? वन हंड्रेड फिफ्टीन और फिर साथ में माइनस का साइन आ गया। ठीक है, फिर कोमा, अब थर्टी फाइव को फाइव से डिवाइड करेंगे तो देखिए कितने पे डिवाइड हो रहा है? फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, सेवन पे डिवाइड हुआ। अब सेवन से माइनस नाइनटीन को मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, सेवन से माइनस नाइनटीन को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा? Minus one hundred thirty three आएगा। पहले नाइनटीन को सेवन से मल्टीप्लाई कर दिया, कितना आया? वन हंड्रेड थर्टी थ्री और फिर साथ में माइनस का साइन आ गया। ठीक है, अब इन्हें अलग अलग करके लिख लेंगे। तो देखिए कैसे लिखेंगे, minus one hundred fifteen upon में थर्टी फाइव, ये एक बार इसके डिनोमिनेटर में आ जाएगा, फिर कोमा, फिर minus one hundred thirty three upon में थर्टी फाइव। तो हमने इन्हें अलग अलग करके लिख लिया। तो अब देखिए डिनोमिनेटर्स इक्वल हो चुके हैं, यहाँ भी थर्टी फाइव है और यहाँ भी थर्टी फाइव। जब डिनोमिनेटर्स इक्वल हो जाए तो हम न्यूमिरेटर्स को कंपेयर करते हैं। तो हम न्यूमिरेटर में देखेंगे कौन बड़ा है। यहाँ देखिए क्या है, माइनस वन हंड्रेड फिफ्टीन और यहाँ न्यूमिरेटर में क्या है, minus one hundred thirty three. तो इन दोनों में कौन बड़ा है? देखिए माइनस में जो नंबर सबसे छोटा होता है वो सबसे बड़ा होता है। ठीक है, तो यानी माइनस वन हंड्रेड फिफ्टीन बड़ा है minus one hundred thirty three से। तो इसका मतलब ये हुआ कि minus one hundred fifteen upon thirty five, minus one hundred fifteen upon thirty five is greater than minus one hundred thirty three upon thirty five.
ठीक है, तो ये बड़ा है, पर हमें तो इन दोनों में बताना है कौन बड़ा है। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए minus one hundred fifteen upon thirty five बड़ा है। ठीक है, तो अब ये देख लीजिए कि minus one hundred fifteen upon thirty five वाला नंबर कौन सा है, minus twenty three upon seven है। ठीक है, और minus twenty three upon seven वाला नंबर कौन सा है, minus three and two upon seven. तो यानी इन दोनों में कौन बड़ा है, minus three and two upon seven बड़ा है। तो therefore minus three and two upon seven is greater, तो ये बड़ा है। तो आज इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर नाइन सोल्व करा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. Thank you.